Hello everyone, welcome you all on Indopart Shala आज हम लग इस वेडियो में discuss करेंगे 1857 revolt से related important type of questions को आपके exam के perspective से बहुत ज़्यादा important है तो इसको starting to the end जरूर देखेगा तो सबसे पहले हम जानने थे कि 1857 की क्रानती का reason यानि की कारण क्या था तो सबसे जो major reason देखने को मिलता है ये चर्बी लगे हुए कार्टूस तो ये किसकी fat से greased थे तो ये fat of cows and fat of pigs गाय और sewer की चर्बी लगे हुई थी तो that is the reason की both Hindu and Muslim sepoys refused to use them process था कि before loading these rifles the sepoys had to bite off the paper on these कार्टूस हमारे हिंदू और मुस्लिम धर्म में ये चीज़ गुनाह मानी जाती थी जिसे हमारे हिंदू धर्म में गाय को पवित्र माना जाता है उसी तरीकी से हम गाय के चर्बी का इस्तमाल नहीं कर सकते तो ये एक major reason था प्लस डलहौजी की doctrine of lapse यानि की गोद लेने का सिध्धान्त या व्यपगत का सिध्धान्त आया हुआ था वेलेजली की subsidiary alliance आई हुई थी यानि की सहायक संधी तो ये सारे बहुत ही सारे main reasons थे प्लस जो पेशवा बाजी राव सेकेंड की जो adopted son थे धोंधू पंथ या फिर नाना सहाब उनकी pension भी बंद कर दी गई थी जिसको की अजी मुल्ला को भेजा गया था pension दिलवाने के लिए तो ये सारे reasons main थे जो 1857 revolt को आगे बढ़ाते हैं तो date decided था 30 तारीक बट उसके पहले ही हो जाता है तो start करते हैं अपने questions को the revolt of 1857 was started in Meret on 1857 का विद्रोह Meret में कब शुरू हुआ था तो ये 10 मई 1857 को शुरू हो गया था यानि कि C option correct हो जाएगा देखें मार्च 1857 में मंगल पांडे एक सिपोई यानि की सैनिक थे कहां पे बैरकपूर वेस्ट बेंगॉल में 34th infantry के तो इन्होंने refuse कर दिया था इन चर्वी लगे कार्तूसों को यूज करना जिसपे कि सुवर और यानि कि पिग एंड काउज के फैड लगे हुए थे तो अपने officers पर भी attack किया था तो तभी से ये सारी चीज़े शुरू हो जाती है तो इस वज़े से फिर क्या होता है कि 9th of May 1857 में मेरट में 85 soldiers जो होते हैं उन्होंने भी refuse कर दिया था कि ये new rifles हम लोग यूज नहीं करेंगी क्योंकि इस पे this all are greased with the fat of cows and pigs that's why we are not going to use them so that was the day of 10th of May 1857 जब 1857 का revolt start होता है मेरट से यानि की उत्तर प्रदेश next question who was shot dead by Mangal Panday during the time of revolt in 1857 तो 1857 के विद्रोग के समय मंगल पांडे ने किसको गोली मार कर हत्या कर दी थी तो ये दो लोग थे Major Hudson और बाग तो ये Hudson और बाग को ये two British officials से इनको कैलकटा में kill कर दिया था March 29, 1857 को by Mangal Panday ठीक है तो Mangal Panday को इसी वज़े से फांसी दे दी जाती है 8 April 1857 को Mangal Panday को देखे 10 दिन पहले ही फांसी दे दी जाती है 10 days before the schedule date of April 18 18 April को decided था कि Mangal Panday को फांसी दे दी जाएगी क्योंकि इन्होंने kill किया है Hudson और बाग को ठीक है बट इतनी जादा इंडियन मास थी उस टाइम पे तो वो लोग सोच रहे थी कहीं Mangal Panday को बचा न लिया जाए तो वो 10 दिन पहले ही 8 April को 1857 को फांसी दे दीते हैं Mangal Panday को ठीक है next question which regiment was Mangal Panday in 1857 Mangal Panday 34th Bengal Infantry Regiment से related थे तो ये most important question है 34th number का है ध्यान में रखना है आपको और ये Mangal Panday के एक स्लोगन भी दिया था इन्होंने नारा था इनका मारो फिरंगी को फिरंगी that means ये अंगरेज और इनके बारे में important fact है देखिए Mangal Panday का birthplace उत्तर प्रदेश बलिया में स्थित है और बलिया बॉर्डर एरिया है कहां का UPN बिहार का और इंडियन गवर्मेंट ने issue किया था एक stamp to commemorate him in 1984 ध्यान रखेगा उनको याद करने के उद्देश से गवर्मेंट ने issue किया था एक stamp भी 1984 में with the name of Mangal Panday next who was governor general during the revolt of 1857 1857 के विद्रो के दौरान governor general था was Canning okay तो Canning was the first viceroy of India too तो ये ध्यान रखना है Canning was the first viceroy of India and during the revolt of 1857 governor general of India was Canning okay next question which one of the following commissions is associated with the army reorganization after the suppression of the revolt of 1857 निम्न में से कौन सा आयोग 1857 के दमन के बाद सैन्य पुनर गठन से संबंधित है तो Peel Commission ठीक है Peel Commission ध्यान में रखना है तो this commission was headed by Jonathan Peel तो उन्ही के नाम पे ये Peel Commission है and this Peel Commission suggested reforms and the British government accepted these recommendations and redesigned military forces तो ये था 1857 की क्रांती के बाद तो ये Peel Commission आपको ध्यान रखना है this was associated with the army reorganization after the suppression of the revolt of 1857 next who was the British PM during the revolt of 1857 1857 के विद्रोह की समय ब्रिटिश प्रधान मंत्री Palms Turn थे और Queen या Crown का साशन तो ये Victoria का शाशन था और 1857 के symbols की बाद करें तो Lotus and Bread था कमल और चपाती ठीक है? Bread next question who led the revolt of 1857 in the city of Lucknow? 1857 की क्रांती का नित्रत्व Lucknow में किस ने किया था? तो Begum Hajrat Mahal और बात करें देखें, Nana सहाब ये adopted son थे of Peshwa Bajirao II Bajirao II was the last Peshwa of Maratha and if we talk about original name of Nana सहाब तो वस धोंदूपन्थ ठीक है? धोंदूपन्थ और देखें, जो तात्या टोपे है इनका original name was Ramachandra Pandurang बट इनके साथ बहुती बुरी घटना होती है नेपाल से जब ये आते हैं उनको पकड़ लिया जाता है और 18 April 1859 को तात्या टोपे को शिवपूरी मध्यप्रदेश में फांसी दे दी जाती है hanged ठीक है तो ध्यान रखना है आपको original name of तात्या टोपे was Ramachandra Pandurang and original name of Nana सहब was Dhondupant and Nana सहब was the adopted son of पेश्वा बाजिराव second who led the revolt of 1857 in बिहार जगदीशपूर तो ये 80 years के थे 80 साल के थे कुमर सिंग तो ये जो बिहार यानि कि जगदीशपूर में suppression किया गया था तो ये बिटिश जो officer था William Taylor और Iyer इन्होंने suppress किया था देखे एक और important है fact मिर्जा गालिब एक उर्दू point थे इन्होंने अपनी eye witness किया था ये 1857 revolt को तो ये भी कभी पूछ लिया जाता है ध्यान रखना है मिर्जा गालिब उर्दू शायर थे और इन्होंने 1857 के करांती को देखा था अब देखे यहाँ पे leaders and suppression की बात की जा रही थी जैसे जगदीशपूर में कुवर सिंग ने lead किया था तो इसी तरीके से देखे डेली में place of revolt is डेली और इंडियन लीडर थे बहादुर शाह 2nd या फिर बहादुर शाह जफर तो ये last ruler थे इनको रंगून में भेज दिया जाता है ठीक है तो देखे बात करते हैं बहादुर शाह 2nd फिर last में आते हैं बक्त खान बक्त खान बरेली में भी करते हैं leader रहते हैं वहादुर शाह 2nd के साथ में और वहादुर शाह 2nd के साथ में और वहादुर शाह 2nd थे डेली में और सप्रिस किया था British officials ने तो वो John Nicholson थे फिर इसकी मृत्ति हो जाती है फिर Hudson आ जाता है ध्यान रखना है दो थे और Nicholson की death हो जाती है लखनाओ में बेगम हजरत महल लीड करती हैं और यहाँ पे suppression करने आते हैं Henry Lawrence इसकी भी death हो जाती है फिर आता है Campable कानपूर में नाना साहिब लेड करते हैं और Colin Campable यही जो Campable है देखी लखनाओ कानपूर दोनों जगए हैं लखनाओ कानपूर बरेली तीनों जगएं पे है Campable जहांसी और ग्वालियर में तो जहांसी में तो महरानी लक्ष्मी बाई मनी करने का और तात्या टो पे यह सैन जो प्रशासन है उसको देखते हैं इसको लीड करते हैं और यह हिरोज था यहां पे हिरोज लक्ष्मी बाई के बारे में एक statement भी देता है कि यहां पे जो भी विद्रोग करने वाले आदमी है उनमें अकेली यह मर्द है लक्ष्मी बाई यह यहां पे जो लेटी हुई है मतलब लक्ष्मी बाई की death के बाद यह statement देता है बरेली में देखे खान बहदूर खान लीड करते हैं और कैम्पे बेल यहां पर इनको दबाने के लिए आता है यह विद्रोग को suppress करने के लिए आता है अलाहबाद में देखे लियाकत अली मौलवी लियाकत अली यह इंडिया लीडर थे यह लीड करते हैं नील यहां पर यह सप्रिस करने आता है बिहार में देखे कुवर सिंग जगदीसपुर 80 साल के थे और विलियम टेलर यहां पर आता है सप्रिस करने बट यह बहुत ज़्यादा बहादूर थे बहुत ज़्यादा ब्रेव थे अड़ इज़ अफ 80 नेक्स्ट देखे फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला शाह और यहां पर भी नील आता है बरेली में खान बहादूर खान लीड करते हैं फतेपुर में अजिमुल्ला लीड करते हैं और यहां पर यह सप्रिस करने आता है रेनार्ड मेरट में कदम सिंग, पटना में पीर अली और विंसेंट आयर इसको सप्रिस करने आता है महराष्टर में रंगो बापुजी गुपते और असाम में मनी राम दिवान तो यह सारा आपको थोड़ा सा रिवाइस कर लेना है तब आपको अच्छे तरीके से याद हो जाएगा यह most important slides है ध्यान में रखना है कि यह जो सप्रिस करते हैं वो भी question पूछा जाता है प्लस कहां से कौन lead कर रहा है यह भी question पूछा जाता है ठीक है यह सारे आपको याद कर लेने हैं किस ने कहा कि यहाँ पड़ी हुई औरत यह इन सभी विद्रोहियों में अकेली एक मर्द है तो यह लक्ष्मी भाई के बारे में statement था heroes ने कहा था ठीक है आपका option number A यहाँ correct हो जाएगा तो देखे यही इसी ने heroes ने कहा था here lay the women who was the only man among the rebels अब यहाँ पर कुछ हम important quotes देख लेते हैं जो की 1857 revolt के बारे में कहे गए हैं तो देखे सबसे पहला जो statement आया था T.R. Holmes ने कहा है कि 1857 revolt एक type का conflict था between civilization and barbarians barbarians किसको कहा है तो यह Indians को कहा है और civilized किसको कहा है तो Britishers को कहा है तो इसका यह statement था T.R. Holmes का तो यह ध्यान रखना है अगर पूछा जाए कि who said this conflict between civilization and barbarians in the respect of 1857 revolt तो answer will be T.R. Holmes James Artram ने describe किया है 1857 revolt को that joint conspiracy of the Hindu Muslim communities मतलब कि Hindu और Muslim की यह शडियंत्र है दोनों समुदायों का यह James Artram का यह statement है ध्यान रखना है Benjamin Disraeli है इसने describe किया है as a national revolt राष्ट्रिय करांती के रूप में इसने describe किया है ध्यान रखना है Ries है इसने observe किया तो यह इसने 1857 revolt को कहा है war against Christianity इसाईयों के विरुद्ध यह एक युद्ध था तो यह Ries का कथन है Ries V.D. सावरकर और अशोक मेहता ने 1857 revolt को कहा है first war of Indian independence ध्यान रखना यह पूछा जाता है first war of Indian independence 1857 revolt को किस ने कहा है तो V.D. सावरकर यानि कि विनायक दामोदर सावरकर और अशोक मेहता ने देखे और भी कुछ statements हैं जैसे what began as a fight for religion ended as a war of independence तो यह का है essence सेन ने अभी एनके book भी आएगी वो important है ध्यान रखना है यह most important है पूछा जाता है यह R.C. मजुमदार ने कहा है 1857 revolt को सिपाही विद्रोह किस ने कहा है तो यह Lawrence ने कहा है और Celia ने कहा है ध्यान रखना है आपको तो यह सारे ही statements आपको ध्यान रखना है गो थू कर लेना है आपको एक से दो बार और तो आपको याद हो जाएगा अब कुछ books भी लिखे गए थे उनको भी हम discuss कर लेते हैं जैसे देखे S.N. Sain, Dr. Surindranath Sain यह वही है S.N. Sain की बात करें तो देखे यह इनका statement थी इनकी बुक है जिसको की Government of India ने प्रकाशित करवाय था 1957 में 1857 नाम से बस यही नाम यह बुक का ठीक है 1857 तो Dr. Surindranath Sain की यह बुक है नेक्स्ट देखे दा इंडियन वार उफ इंडिपेंडनेंस बाई विनायक दामोदर सावर कर यह most important है क्योंकि यह पूछी जाती है Rebellion 1857 A Symposium तो यह पूरन चंद जोशी की बुक है The Indian Mutiny of 1857 तो यह George Bruce Mallison की बुक है Great Mutiny by Christopher Hibbert तो यह ध्यान रखना है Great Mutiny अगर बात की जाए Next देखिए Iqbal Hussain की बुक है Religion and Ideology of the Rebels of 1857 Excavation of Truth Unsung Heroes of 1857 War of Independence तो यह Khan Muhammad Sadiq Khan ठीक है Khan Muhammad Sadiq Khan की यह बुक है तो इसमें से जो most important है यह first number वाला है second number वाला है बट यह भी other information थी क्या पता आपको question पूछ ली जाए तो ध्यान रखना है ध्यान रखना है विनायक दामोदर सावरकर की बुक The Indian War of Independence और सिर्फ 1857 किसकी बुक है तो डॉक्टर सुरेंदर नाथ सेन की यह Government of India ने प्रकाशित करवाय था पब्लिश करवाय था in 1957 ठीक है नेक्स्ट देखी कुछ और भी बुक्स है जैसे Sepoy Mutiny and the Revolt of 1857 वोज रिटेन बाई Ramesh Chandra Majumdar ठीक है RC Majumdar जिनका की एक statement भी था अभी हमने पढ़ा भी था The First Indian War of Independence 1857 to 1859 तो यह Karl Marx का एक बुक था असबाब ए बगावत ए हिंद ठीक है यह उर्दू लैंगविज में था 1859 में पब्लिश किया गया था बाई सर सेद अहमद खान ठीक है अलेगड मुसलिम स्कूल के जो फाउंडर रहे है उन्ही के द्वारा यह लिखा गया था असबाब ए बगावत ए हिंद that means reason for the Indian revolt of 1857 ठीक है तो Karl Marx की book आपको ध्यान रखनी है यह अगर यहां पर से हटा देना यह same as it is V.D. Sawareker की book का नाम भी है बट यहां पर यह यह मैंशन कर दें तो यह Karl Marx ठीक है तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है रमेश चंत्र मजुमदार, R.C. मजुमदार की बुख है सिपोई, म्यूटिनी and the Revolt of 1857 नेक्स्ट, नव दिस क्वेस्टिन इस फो यू फो लेट दे रिवोल्ट of 1857 इन दे सिटी अफ लखनव 1857 की कुरांति का नित्रत्व लखनव में किस ने किया था ओप्शन्स आर रानी लक्ष्मी बाई, बेगम हजरत महल, कुवर सिंग, नाना साब और तात्या टोपे थैंकिये सो मच फर वाचिंग दिस, मिलते आपसे नेक्स्ट वीडियो में किल दिन टेक क्यार अपने खूब सारा ख्याल रखिए